हेलो स्टूडेंट, आपका साइंस थिंक एकेडमी में स्वागत है। आज का हमारा विषय है भूगोल। आज हम भूगोल की चर्चा करेंगे, जबकि इसके पहले हम इतिहास पार्ट फर्स्ट ला चुके हैं, जो वन लाइनर क्वेश्चन है। तो आज भी वन लाइनर क्वेश्चन के हिसाब से भूगोल का ये चैप्टर लाए हुए हैं, जो परीक्षा के दृष्टि से बहुत इंपॉर्टेंट है। एंड वन डे एग्जाम में ये सब क्वेश्चन बार बार पूछे जाते हैं। तो आइए हम भूगोल के बारे में शुरू करते हैं। तो टालमी के अनुसार, टालमी के अनुसार जो है भूगोल की परिभाषा क्या है? तो टालमी के अनुसार भूगोल की परिभाषा है कि भूगोल पृथ्वी की झलक को स्वर्ग में देखने वाला आभामय विज्ञान है। इस तरह से आर्थर होम द्वारा, आर्थर होम द्वारा जो परिभाषा कही गई है कि भूगोल में पृथ्वी के उस भाग का अध्ययन किया जाता है जो मानव के रहने का स्थान है। इस तरह से तमाम विद्वानों ने परिभाषा भूगोल के दी है। एक विद्वान ने तो यहाँ तक कह दिया कि अगर स्वर्ग कहीं पर है तो यहीं पर है, यहीं पर है, यहीं पर है। तो इस तरह से हम देखते हैं कि भूगोल के जनक कौन है। सबसे पहले हम देखेंगे भूगोल के जनक कौन है। तो भूगोल के जो जनक है हेरिकेटियस को देखा जाता है। हे हेकेटियस हेकेटियस है भूगोल के जनक है। और वर्तमान भूगोल के जनक जो है अलेक्जेंडर वान हम्बोल्ट हैं। ये वर्तमान में आजकल के जो माने जाते हैं। इस तरह से विश्व ग्लोब का निर्माता कौन है, मतलब विश्व का ग्लोब जो बनाया गया है उसका निर्माण करने वाला कौन है, तो उसको निर्माण करने वाले मार्टिन बैहम हैं। और विश्व मानचित्र के निर्माणकर्ता कौन है, तो एनेक्जीमेंडर हैं। ये याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। अब जो है ब्रह्मांड आती है भूगोल में, तो ब्रह्मांड की बात आती है, तो ब्रह्मांड क्या है, तो ब्रह्मांड जो है ये महाविस्फोट के द्वारा या बिग बैंग थ्योरी के द्वारा यहाँ पे उत्पन्न हुआ। और जब ये महाविस्फोट हुई तो इसमें छोटे-छोटे कण फैल गए और उसको लेके एक ब्रह्मांड की संरचना हुई। तो जिसके अंतर्गत ब्रह्मांड के अंदर जो लिखा गया है, ये सूक्ष्मतम अणुओं से लेकर महाकाय आकाश गंगाओं तक के सम्मिलित स्वरूप को ब्रह्मांड कहा गया। तो ब्रह्मांड का व्यास अगर देखा जाए तो लगभग आठ की घात दस की घात आठ प्रकाश वर्ष है। ब्रह्मांड को सौ अरब मंदाकिनी गैलेक्सी हैं। प्रत्येक मंदाकिनी में लगभग सौ अरब तारे हैं। इस तरह देखा जाए बहुत विशाल क्षेत्र है इसका दिखाया गया है। तो मंदाकिनी क्या होते हैं, तो मंदाकिनी को अगर देखा जाए तो तारों का ऐसा समूह जो धुआं सा दिखाई देता है तथा जो तारा निर्माण प्रक्रिया के शुरुआत का गैस पुंज है, मंदाकिनी कहलाता है। पृथ्वी की अपनी एक मंदाकिनी है जिसे आकाश गंगा कहते हैं और मंदाकिनी को सबसे पहले गैलीलियो ने देखा था।
इस तरह सौर सौर मंडल के अंतर्गत है कि सौर मंडल में ग्रहों की संख्या कितनी है, तो सौर मंडल में ग्रहों की संख्या कुल आठ है, जो पहले नौ थी, तो 2006 से पूर्व ग्रहों की संख्या नौ थी, जो प्लूटो को निकाल दिया गया। तो सौर मंडल का निर्माण हुआ था लगभग चार दशमलव छः बिलियन वर्ष पूर्व, मतलब साढ़े चार बिलियन वर्ष पूर्व ये सौरमंडल का निर्माण हुआ था। सूर्य हमारे सौरमंडल का केंद्र है और पृथ्वी उस प, की परिक्रमा करती है। सर्वप्रथम प्रस्तावित किया था, किसने किया था? कापरनिकस ने किया था। अगला, सूर्य से बढ़ती दूरी के आधार पर ग्रहों का नाम। तो सूर्य से बढ़ती दूरी के आधार पर जो ग्रह हैं, सबसे पहले बुध है, फिर शुक्र है, फिर पृथ्वी है, मंगल है, बृहस्पति है, शनि है, अरुण है, वरुण है। मतलब हुआ कि पृथ्वी से सबसे करीब बुध है और पृथ्वी से सबसे दूर जो है ये वरुण का माना जाता है। आकार के अनुसार ग्रहों की अवरोही क्रम क्या है? आकार के हिसाब से सबसे बड़ा जो ग्रह है वो बृहस्पति है, फिर शनि है, फिर अरुण है, वरुण है, पृथ्वी है, शुक्र है, मंगल है, बुध है। इस तरह देखा जाए सबसे बड़ा ग्रह बृहस्पति और सबसे छोटा ग्रह बुध को माना जाता है। सबसे बड़ा ग्रह जो बृहस्पति है, सबसे छोटा ग्रह बुध है और पृथ्वी का उपग्रह चंद्रमा है। सूर्य के निकट का ग्रह बुध है और सूर्य के सूर्य के सबसे सूर्य के सबसे निकट ग्रह जो है बुध को माने जाते हैं। और फिर सूर्य का सबसे दूर स्थित जो ग्रह है ये वरुण को माना जाता है। पृथ्वी का सबसे निकट ग्रह शुक्र है, परीक्षा की दृष्टि से बहुत इंपॉर्टेंट है। और सबसे चमकीला जो ग्रह है वो शुक्र है। सबसे सबसे अधिक, सबसे चमकीला तारा जो है ये साइरस है। सबसे अधिक उपग्रहों वाला ग्रह जो बृहस्पति है, तो बृहस्पति के पास बहुत ज़्यादा उपग्रह हैं। और सबसे अधिक जो ठंडा ग्रह है ये वरुण को माने जाते हैं। नीला ग्रह पृथ्वी को कहा जाता है, क्योंकि आंतरिक्ष देखने पर पृथ्वी नीली दिखाई देती है। भोर का तारा क्या है? शुक्र है। साँझ का तारा भी शुक्र है। पृथ्वी की बहन शुक्र को माना जाता है। हरा ग्रह वरुण है। विशाल लाल धब्बे वाला ग्रह बृहस्पति को माना जा, माना जाता है। और इस तरह से देखा जाए तो सबसे अधिक सबसे अधिक उपग्रहों वाला जो ग्रह है ये तो बृहस्पति है ही है। और सबसे अधिक ठंडा जो ग्रह है ये वरुण है।
क्योंकि पृथ्वी से सबसे सूरज से सबसे दूर है। सबसे अधिक गर्म वाला ग्रह जो है ये शुक्र है, पृथ्वी के सबसे करीब है। रात में लाल दिखाई देने वाला ग्रह मंगल है। रात में ये मंगल जो है लाल दिखाई देते हैं। और सबसे बड़ा उपग्रह गैनीड माने जाते हैं, गैनीमेड को, जो बृहस्पति का उपग्रह है। और सबसे छोटा उपग्रह डीमोस को, जो मंगल का उपग्रह है। और सूर्य एवं चंद्रमा के बारे में यहाँ दिया गया है कि सूर्य का की उम्र लगभग पाँच बिलियन वर्ष है। सूर्य की उम्र लगभग पाँच बिलियन वर्ष है। और सूर्य एक गैसीय गोला है जिसमें लगभग इकहत्तर परसेंट हाइड्रोजन, साढ़े छब्बीस परसेंट हीलियम एवं अन्य गैसें अन्य तत्वों में ढाई परसेंट होता है। सूर्य के केंद्रीय भाग को कोरोड कह, कहा जाता है। केंद्र का ताप लगभग पंद्रह मिलियन सेंटीग्रेड तथा सूर्य के बाहरी सतह का ताप लगभग छः हज़ार डिग्री सेल्सियस होता है। और सूर्य के चार चार हाइड्रोजन नाभिक से बना है। सूर्य के केंद्र पर चार हाइड्रोजन नाभिक मिलकर एक हीलियम का निर्माण करते हैं, अर्थात नाभिकीय संलयन होता है। मतलब सूर्य के अंदर नाभिकीय संलयन होता है जो सूर्य की ऊर्जा का स्रोत है। अगला है कि सूर्य के प्रकाश को पृथ्वी तक आने में लगभग आठ मिनट सत्रह सेकंड का समय लगता है। अगला, सूर्य के प्रकाश की चाल लगभग तीन लाख किलोमीटर पर सेकंड मानी जाती है। और नीचे चला गया। और सूर्य जो है, सूर्य का व्यास लगभग तेरह लाख बानवे हजार किलोमीटर है, जो पृथ्वी के व्यास का लगभग एक सौ दस गुना है। मतलब हुआ कि सूर्य का व्यास पृथ्वी के व्यास से एक सौ दस गुना बड़ा है। और सूर्य हमारी पृथ्वी से तेरह लाख गुना बड़ा है। सूर्य हमारी पृथ्वी से तेरह लाख गुना बड़ा है और पृथ्वी को सूर्य ताप का दो अरबवां भाग मिलता है। मतलब पृथ्वी को सूर्य का दो अरबवां भाग मिलते हैं। सूर्य की पृथ्वी से अधिकतम दूरी पंद्रह दशमलव दो एक करोड़ किलोमीटर है, जबकि चंद्रमा की पृथ्वी से दूरी तीन लाख चौरासी हजार किलोमीटर है। और फिर चंद्रमा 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 पृथ्वी की एक परिक्रमा व अपने अक्ष पर एक घूर्णन लगभग 27 दिन 8 घंटे में पूर्ण करती है। पृथ्वी से चंद्रमा को सत्तावन परसेंट भाग ही देख सकते हैं। पृथ्वी का उपग्रह चंद्रमा है। चंद्रमा तथा पृथ्वी के गुरुत्वाकर्षण वाले अनुपात एक दशमलव छः है। इसका मतलब यह है कि अगर कोई मनुष्य चाँद पर जाता है तो उसका जो वजन है एक बटा छः हो जाता है। और चंद्रमा के दक्षिण ध्रुव पर स्थित लीबनिज्ड पर्वत लीबनिज्ड पर्वत है जो पैंतीस हजार फीट जो चंद्रमा का उच्चतम पर्वत है। चंद्रमा को जीवाश्म ग्रह भी कहा जाता है। और चंद्रमा पर धूल के मैदान को शांत सागर, याद रखिएगा, चंद्रमा पर धूल के मैदान को शांत सागर के नाम से जाने जाते हैं। और पृथ्वी, उस पृथ्वी के बारे में तो पृथ्वी की आयु लगभग कितना है? साढ़े चार अरब वर्ष, मतलब पृथ्वी की आयु चार दशमलव छः अरब वर्ष है। और संपूर्ण धरातली क्षेत्र लगभग इक्यावन इक्यावन परसेंट करोड़ वर्ग किलोमीटर है, जिसमें भूमि का क्षेत्रफल धरातली क्षेत्र पर इक्यावन दशमलव जीरो एक करोड़ वर्ग किलोमीटर है और जिसमें भूमि का क्षेत्रफल उनतीस परसेंट है और जलीय क्षेत्रफल लगभग इकहत्तर परसेंट है। उनतीस परसेंट जो है ये भूमि है और इकहत्तर परसेंट ये जल को माना जाता है। गुरुत्वीय गुरुत्वाकर्षण से बाहर निकलने के लिए आवश्यक निर्गत गति ग्यारह दशमलव दो किलोमीटर पर सेकंड होती है। मतलब ये कहा जाए कि अगर किसी वस्तु को ऊपर की तरफ ग्यारह दशमलव दो किलोमीटर की प्रति घंटा से फेंकी जाए तो वो ज़मीन पर कभी भी वापस अइबे नहीं करेगी। अगला है समुद्र तल से पृथ्वी की सर्वाधिक ऊंचाई लगभग 8850 मीटर है, जो माउंट एवरेस्ट के शिखर के शिखर है। और समुद्र तल से सागर की गहराई 11033 मीटर है, जो मेरियाना ट्रेंच गर्त है, जो प्रशांत महासागर फिलीपींस में है। और पृथ्वी के धरातल का सर्वाधिक निचला भाग मृत सागर है, जो जॉर्डन में पड़ते हैं, इसराइल इजराइल जॉर्डन में पड़ते हैं, ये लगभग तीन सौ छियानवे मीटर है। और पृथ्वी द्वारा सूर्य की परिक्रमा अवधि तीन सौ पैंसठ दिन पाँच घंटे अड़तालीस मिनट लगते हैं।
और पृथ्वी के धरातल का औसत तापमान जो है ये 10 डिग्री या दो सौ तिरासी केल्विन है। पृथ्वी के धरातल का औसत तापमान है। और पृथ्वी के नीचे जाने पर प्रति 32 मीटर की गहराई पर एक डिग्री सेल्सियस ताप जो है ये बढ़ जाता है। मतलब 32 मीटर अंदर जाएंगे पृथ्वी पर, पृथ्वी के नीचे, तो एक डिग्री सेल्सियस ताप जो है उसका बढ़ जाएगा। पृथ्वी की आंतरिक संरचना की जानकारी सर्वप्रथम एडवर्ड स्वेज ने दी थी। किसने? एडवर्ड स्वेज ने दी थी। पृथ्वी के तीन भाग होते हैं, भूपर्पटी जिसको क्रस्ट कहते हैं, आवरण जिसको मेंटल कहते हैं, और केंद्रीय भाग जिसको कोर कहते हैं या क्रोड के नाम से जाने जाते हैं। पृथ्वी के तीन भाग हैं। तो भूपर्पटी में पृथ्वी के ऊपरी भाग, भूपर्पटी में पृथ्वी के ऊपरी भाग को कहते हैं। पृथ्वी के सबसे ऊपरी भाग को जो है ये भूपर्पटी के नाम से जाना जाता है और जो अंदर चौंतीस किलोमीटर तक का क्षेत्र बनाता है। पृथ्वी से अंदर चौंतीस किलोमीटर क्षेत्र जो बनाते हैं वो भूपर्पटी कहलाते हैं। ये बेसाल्ट चट्टानों का बना रहता है। याद रखिएगा, ये बेसाल्ट चट्टानों के बने हैं। इनके दो भाग होते हैं, सियाल और सीमा। सियाल मतलब एस आई से सिलिका हो जाएगा और ए एल से एल्यूमिना हो जाएगा। सीमा मतलब सिलिका और मैग्नीशियम। कहने का मतलब ये है कि भूपर्पटी जो है दो भागों से मिलकर बना है, सियाल और सीमा, मतलब सिलिका, एल्युमिनियम, सिलिकॉन, मैग्नीशियम से ये बने होते हैं। दूसरा भाग आता है मेंटल। मेंटल जो है पृथ्वी के बीच का भाग है जो उनतीस सौ किलोमीटर मोटा है, जो ज्वालामुखी के दौरान तरल मैग्मा इसी पर से निकलता है। ज्वालामुखी से जो द्रवित पदार्थ निकलते हैं वो मैग्मा होता है। वो लगभग उनतीस सौ किलोमीटर के अंदर से ये मैग्मा जो है निकलते हैं। सबसे तीसरा भाग है क्रोड, जो पृथ्वी का सबसे बीच वाला भाग है। तो पृथ्वी का केंद्रीय भाग नीफे कहलाता है, जो निकिल व फेरस से बना है, जो संभवतः द्रव या प्लास्टिक अवस्था में है। तो भूपटल पर लगभग भूपटल पर लगभग छियालीस दशमलव छः शून्य ऑक्सीजन है, सिलिका लगभग सत्ताईस दशमलव सात दो परसेंट है, एल्युमिनियम लगभग आठ दशमलव एक दो परसेंट से ये बने हुए हैं। और इस तरह से हम्म तो पृथ्वी के आकार में पांचवा सबसे बड़ा ग्रह पृथ्वी, ये जो पृथ्वी है, ये आकार में पांचवा सबसे बड़ा ग्रह माना जाता है। पृथ्वी अपने अक्ष पर लगभग साढ़े तेईस डिग्री झुकी हुई है और 23 दिसंबर एवं 21 मार्च को संपूर्ण पृथ्वी पर दिन व रात बराबर होते हैं, इसे विषुव कहते हैं। साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी अक्षांश को कर्क रेखा तथा साढ़े तेईस डिग्री दक्षिणी अक्षांश को मकर रेखा के नाम से जाना जाता है। मतलब कर्क रेखा और मकर रेखा के नाम से ये जाने जाते हैं। और पृथ्वी की घूर्णन दिशा क्या होती है? तो पृथ्वी की जो घूर्णन दिशा है वो पश्चिम से पूर्व होती है। अरुण और शुक्र किस दिशा में घूमते हैं? तो पूर्व से पश्चिम की ओर। अरुण और शुक्र पूर्व से पश्चिम की दिशा में घूमते हैं। पृथ्वी दिवस कब मनाया जाता है? ये 22 अप्रैल को पृथ्वी दिवस मनाए जाते हैं। सबसे लंबा दिन कौन सा है? तो 21 जून को सबसे लंबा दिन माना जाता है। और सबसे छोटा दिन 22 दिसंबर को माना जाता है। और फिर दिन व रात किस कारण होते हैं? जो दिन व रात होते हैं वो पृथ्वी के अक्ष पर घूर्णन के कारण होते हैं। सर्वाधिक तीव्र गति से परिक्रमा करने वाला ग्रह बुध को माना जाता है। न्यूनतम गति से परिक्रमा करने वाला ग्रह वरुण को माने जाते हैं। चंद्र ग्रहण केवल पूर्णिमा को ही होता है। अगला है सूर्य ग्रहण केवल अमावस्या अमावस्या के दिन ही होता है। और चंद्रमा के धरातल पर दो व्यक्ति एक दूसरे की बात क्यों नहीं सुन सकते हैं? चाँद पर अगर इंसान जाए तो एक दूसरे की बात वो नहीं सुन सकते हैं। क्यों? क्योंकि वहाँ पर निर्वात नहीं है। मतलब चंद्रमा पर वायुमंडल के अभाव कारण वहाँ पर वायुमंडल है ही नहीं, क्योंकि आवाज़ सुनने के लिए माध्यम की आवश्यकता होती है। इस वजह से वो एक दूसरे की बात नहीं सुन सकते हैं, क्योंकि वहाँ वायुमंडल है ही नहीं। वह कौन सा ग्रह चंद्रमा के समान दिखाई देता है? तो शुक्र जो है ये चंद्रमा के समान दिखाई देते हैं। पृथ्वी को सूर्य की एक परिक्रमा करने में तीन सौ पैंसठ दिन पाँच घंटे अड़तालीस मिनट छियालीस सेकंड यानी तीन सौ पैंसठ दिन छः घंटे का समय लगता है। इस दौरान पृथ्वी का वेग जो है ये पृथ्वी का वेग लगभग उनतीस दशमलव आठ किलोमीटर पर सेकंड से होता है। तो इस तरह से आज ये भूगोल का पहला पार्ट खत्म हुआ और अगर आप लोग इसको सब्सक्राइब।